नमस्कार स्वाकत आपका इंडिया न्यूस 28 में ये बात करते हैं वद्रप्रदेश की कोच खास खबरों की राय से इन 12 घंटे में 150 शिकायते सुधार नहीं तो रात में ही किया चक्का जाम जब बिजी गुल होने के शिकायत करने के बाद भी सुधार कार्य नहीं हुआ तो श्रीजी पुरम कॉलोनी के रहवासियों का आक्रोश बढ़ गया और उन्होंने रात में ही बिजी कंपनी के कार्याले की सामने सागर रोड पर चक्का जाम कर दिया नाराज लोगों ने लोहे की सामगरी सड़क पर रख दी इसके चलते वहां से वाहनों का आवागमन रोग गया और देखते ही देखते बिजी कंपनी के कार्याले के दोनों और वाहनों की कतारे लग गई कॉलोनी के रहवासी राम मोहन शर्मा ने बताया कि उनके घर की बिजली पिछले तीन दिन से बंद है कई बार बिजली कमपनी के अधिकारी कर्मचारियों को फोन लगा कर इस समस्या से अबगत कराया पर इसका कोई निराकरन नहीं निकल पाया शनिवार रात तक भी जब बिजली सप्लाई चालू नहीं हुई तो वह अपने साथियों के साथ बिजली कमपनी के कार्याले पहुँचे यहां उन्होंने अपना विरोध दर्ज कराया और उसके बाद रोल पर चक्का जाम कर दिया जानकारी मिलने के बाद पुल इस मौके पर पहुँची और बिजली कमपनी के कर्मचारियों को कॉलोनी की बिजली व्यवस्था सुधारने के लिए कहा तब कहीं जाकर कॉलोनी के रहवासियों ने चक्का जाम खत्म किया व्यक्तिगग शिकायते अधिक बिजली कमपनी के शहर जेई प्रांजल शर्मा से शहर में मेंटेनेंस के बाद भी बिजली गुल की अधिक शिकायतों को लेकर सवाल किया गया तो उनका कहना था कि बिजली गुल की अधिकतर शिकायते व्यक्तिगग कनेक्शन किया रही है यानी एक एक कनेक्शन की बिजली बंद होने की मेंटिनेंस का काम सब स्टेशन बिजली की लाइने और ट्रांस्फोर्मर का क्या जाता है शेहर में बड़ेक्षेत्र की एक साथ बिजली गुल होने की समस्या नहीं आई है राय सेन से समवाद दाता राकेश जैंग की रिपोर्ट बार बार आ रही है जा रही है मैं बार बार कंप्रेंट कर रहा हूं इनके हर कर्मिचारी को मैंने फोन लगाया है क्योंकि मैं इन इलेक्टिशन विबाद के जुड़ा हुआ व्यक्ति हूँ लेकिन आज तक मेरे कोई सुनवाई नहीं मजबूरन मुझे है रोट पे आना पड मैंने सब सीम हैल्प लाइन में तक सकाथ करी इनके मनीश रिवास्तर को सकायत करी यहां सुवं सेन को सकायत करी कि मेरे घर की लाइड नहीं जल लए एक आपका धनेंजा पठेर पठा रिया है उसको सब्सक्राइब बार फोन लगा उठा उठाए नहीं यह पून क्या बोलत